विष्णु शंकर जैन, आप शायद केस की पेचीदगियों को हमको बेहतर तरीके से समझा पाएंगे। दो पॉइंट्स हैं विरोध के। नंबर एक, Places of Worship act 1991, ये उसको वायलेट करता है अगर सर्वे होता है, और दूसरा 1968 का समझौता हो चुका है भाई। ये दो पॉइंट्स पर बता दीजिए।
देखिए, दो बातों का मैं जवाब दे देता हूं। सबसे पहली बात, जहां तक Places of Worship act का सवाल है, 19 मई 2022 को कृपया डेट नोट कर लें। डिस्ट्रिक्ट जज मथुरा ये होल्ड कर चुके हैं कि यहाँ पे Places of Worship act और वक्फ एक्ट अट्रैक्ट नहीं होता है। उस ऑर्डर के अगेंस्ट इस समय ईदगाह कमेटी इलाहाबाद हाईकोर्ट में है और उनका मामला वहां पेंडिंग है। Places of Worship act यहाँ पे क्यों नहीं अट्रैक्ट होता है? Places of Worship act इसलिए नहीं अट्रैक्ट होता है कि 15 अगस्त 1947 की स्थिति को इंटैक्ट रखने का आदेश Places of Worship act ने दिया है और धार्मिक स्वरूप को मेंटेन रखने का आदेश Places of Worship act ने दिया है। तो धार्मिक स्वरूप 15 अगस्त 1947 को क्या था, ये तो सूट में ट्रायल में पता चलेगा ना जब हम एविडेंस लीड करेंगे। अगर अपनी बात को उदाहरण से समझाना चाहूं तो कोई आदमी अगर एक मंदिर के अंदर आके मस्जिद तामील कर दे और वहां पे नमाज करना पढ़ने लग जाए तो क्या मंदिर का धार्मिक स्वरूप खत्म हो जाएगा? एक ही जवाब हो सकता है, नहीं हो सकता। एक बार अगर कोई जमीन मंदिर की है तो हमेशा तक मंदिर की रहती है, समय के अंत तक मंदिर की रहती है। और वाइस वर्सा, अगर कोई मस्जिद में मूर्ति रख दे तो कभी भी मस्जिद का स्वरूप नहीं खत्म हो जाएगा, हमेशा वो मस्जिद रहेगी। ये बात owaisi साहब भी मानेंगे क्योंकि वो कहते हैं वंस अ वक्फ ऑलवेज अ वक्फ। तो हिंदू लॉ भी यही कहता है कि एक बार कोई संपत्ति देवता में निहित हो जाती है तो समय के अंत तक देवता की रहती है। इसलिए Places of Worship act उस चीज को एसर्टेन करने के लिए सिविल सूट फाइल करने की इजाजत देता है। पॉइंट नंबर 1।
अच्छा, पॉइंट नंबर 1 में एक और क्लैरिफिकेशन, आपने जो बताया, एक मिनट विष्णु भाई, पॉइंट नंबर 1 में एक क्लैरिफिकेशन, आपने बताया कि मथुरा वाले केस में 1991 Places of Worship act apply नहीं हो सकता।
जो आपने सवाल पूछा कि 12 अक्टूबर नाइन
ये कौन से कोर्ट का ऑर्डर है, कौन सी डेट, कौन से कोर्ट का ऑर्डर है, अगर आप दोबारा से बता दें।
नहीं होता। District court, district court Mathura ने ऑर्डर पास किया हमारे केस में 19 मई 2022 को, और ये बात होल्ड कर दी है कि यहां पे Places of Worship act attract नहीं होता है।
ठीक
और ईदगाह कमेटी को सुनने के बाद, उनकी पूरी बहस सुनने के बाद, उनके विद्वान अधिवक्ता को सुनने के बाद ही ऑर्डर पास किया गया।
ठीक ठीक।
पहली बात। अब दूसरी बात मैं बता दूं, 12 अक्टूबर 1968 का समझौता हम क्यों कह रहे हैं गलत है अमन भाई, प्लीज इस बात की जरा बारीकी को समझने की कोशिश करिएगा। श्री कृष्ण जन्मभूमि का इतिहास है, 13.37 एकड़ जमीन राजा पटनीमल ने 1815 में ब्रिटिश सरकार से ऑक्शन में खरीदी थी, उसके डॉक्यूमेंट्स हैं।
हम्म।
और उसके बाद राजा पटनीमल के वारिस ने अल्टीमेटली जब पंडित मदन मोहन मालवीय की बहुत इच्छा थी कि वहां पे एक भव्य श्री कृष्ण जन्मभूमि का मंदिर बने, तो उन्होंने उन, उनके वारिसों ने पंडित मदन मोहन मालवीय को जमीन दे दी थी और पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने वहां पे एक ट्रस्ट का गठन किया था जिसका नाम है श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट। सारी संपत्ति 13.37 एकड़ जमीन श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट में निहित हो गई, श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट की हो गई। इसके बाद 1960 के दशक में, 1958 के दशक में एक फर्जी संस्था बनती है जिसका नाम है श्री कृष्ण जन्मभूमि सेवा संघ।
और श्री कृष्ण जन्मभूमि सेवा संघ ने एक केस दायर किया कि भाई यहाँ पे आ, कुछ मुस्लिम समाज के लोग इस प्रॉपर्टी में घुस आ रहे हैं, उनको रोका जाए। 1964 में, अमन जी जरा इस बात को गौर करिएगा। और 12 अक्टूबर 1968 को समझौता कर लिया ईदगाह कमेटी से कि जहां तक आप इस प्रॉपर्टी में घुस आए आप, आप रहिए और हम बाकी जगह रहेंगे। तो हमारा कहना है भैया इस प्रॉपर्टी का ओरिजिनल ओनर तो श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट है। Who is Shri Krishna Janmabhoomi Seva Sangh to enter into a compromise? और ये पूरा कॉम्प्रोमाइज फ्रॉड से ऑब्टेन किया गया, इलीगल है। कौन थे द्वारका प्रसाद मिश्रा, कौन थे आनंद शैया अयंगार, जो उस समय उस कॉम्प्रोमाइज को जिन्होंने फोर्स किया होने के लिए। और मैं लीगल पॉइंट पे बात करना चाहता हूं अमन जी, आपके चैनल के माध्यम से। सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट मुझे परमिशन देता है, पैरा 428 ऑनवर्ड सुप्रीम कोर्ट ने बात राम मंदिर के केस में कही है कि जहां पे ट्रस्ट नेग्लिजेंट होता है और देवता की संपत्ति के साथ खिलवाड़ होता है, वहां पे भक्त सामने आ सकता है। और आप ये सवाल नहीं पूछ सकते हैं कि आप इतने सालों बाद क्यों आए, क्योंकि फ्रॉड से अगर कोई चीज ऑब्टेन की गई है तो वो हमेशा शून्य होती है, नल एंड वॉइड होती है, और आप उसको कभी भी कोर्ट में चैलेंज कर सकते हैं।
ठीक है, दो पॉइंट्स, ठीक है, ठीक है, दो पॉइंट्स आपने क्लियर करे। एक तो 1991 Places of Worship act Mathura वाला केस में एप्लीकेबल ही नहीं होता, मई 2022 का डिस्ट्रिक्ट कोर्ट का ऑर्डर नंबर वन। नंबर टू, जो 1968 के समझौते को बार बार कोट किया जा रहा है, आप कह रहे हैं उस, उसको ही चैलेंज दरअसल इसमें किया गया है, वो, वो समझौता ही फ्रॉड है। मेरे साथ एक बार मैं डॉक्टर रिजवान अहमद का कमेंट ले लेता हूं, देवकी नंदन जी भी हैं। पहले डॉक्टर रिजवान अहमद, असल में डाउट इस चीज को लेकर है जो बार बार कहा जा रहा है, जो owaisi भी कह रहे हैं, सब कह रहे हैं कि हमें पता था ये लोग रुकने वाले नहीं है, हिंदूवादी संगठन, विष्णु भाई या हिंदू सेना वाले लोग या Vishnu Jain जैसे लोग, ये लोग रुकने वाले नहीं अयोध्या के बाद। ये बाबरी, फिर काशी, फिर मथुरा, उसके बाद आगे भी बढ़ेंगे, तो ये लोग रुकने वाले नहीं और बिल्कुल owaisi सही साबित हो रहे हैं।
जी शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम। वैसे बंगाल में, यूपी में, एमसीडी दिल्ली में और गुजरात में जो असदुद्दीन owaisi का हाल हुआ है, उसको मुस्लिम के पॉइंट ऑफ व्यू से पैन इंडिया कोई बात अब नहीं करनी चाहिए अगर उसमें जरा सी भी शर्म है। हैदराबाद की गलियों की राजनीति करे वो उस पर ज्यादा सूट करता है, पहली चीज। दूसरी चीज, अगर ये आज राम जन्मभूमि के बाद मथुरा की बात हो रही है, काशी की बात हो रही है, तो ये ऐसा नहीं है कि सत्ता देख के हिंदुत्व की बात करने वाले लोग या भाजपा की बात करने वाले लोग आज एकदम से ये कहीं बबूलों की तरह खड़े हो गए हैं, ऐसा नहीं है। ये वाली बात तो पिछले 40 साल से तो मैं सुन रहा हूं। तो ऐसा नहीं है कि सत्ता का कोई फायदा उठा के Vishnu Jain जैसे लोग अब आगे आ गए, नहीं, ये तो हमेशा से लड़ रहे हैं। हां, सत्ता से और मीडिया से यह फायदा हुआ है कि इन लोगों की आवाज को एक मंच मिल गया है। दूसरी बात, Vishnu Jain ने एक बहुत अच्छी बात करी लॉ में एज अ लॉयर आपको बताऊं, कुछ ऐसे शब्द होते हैं और आपके श्रोताओं को शायद अच्छा लगे, जहां जिन शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया गया है लेकिन यह माना गया है कि यह शब्द साथ में जुड़ा होगा। जैसे इन्वेस्टिगेशन लिख माना गया है फ्री, फेयर और स्पीडी होगा। ट्रायल, लॉस में सिर्फ ट्रायल लिखा है लेकिन माना गया है स्पीडी होगा, फेयर होगा और बिना प्रेजुडिस होगा।
गुनगुना पानी, गुनगुना।
इसी तरह जो Vishnu Jain भाई ने बात बोली कि पोजेशन, नाइन पोजेशन का मतलब लॉ में यह नहीं होता कि aman chopra साहब मेरे घर पर बैठे हैं तो वो उनका पोजेशन हो गया, नहीं। Possession means lawful possession. Lawful लिखा नहीं गया है कानून की किताब में, लेकिन अर्थ इसका यही है। सवाल उठता है 1947 में जो चाहे ज्ञानवापी हो चाहे मथुरा हो, अगर वहां पर मस्जिदें थीं या मस्जिदों मस्जिद कमिटीज का वहां पर पोजीशन था तो क्या वो लॉफुल और लीगल था?
हम्म।
अगर लॉफुल और लीगल था, आप Vishnu Jain को या विष्णु गुप्ता को या किसी को कोर्ट में यह साबित कर दीजिए कि 1947 का जो पोजीशन था वो लॉफुल था, उसके बाद अट्रैक्ट होगा Places of Worship act.
अच्छा।
अगर आप अपना पोजीशन 1947 में साबित ही नहीं कर पाए तो Places of Worship act वहां पर लागू नहीं होगा।
अच्छा, मतलब।